हाँ, इंडिया जीके और वो भी इंडिया ज्योग्राफी, उसका एक बहुत ही शानदार टॉपिक। आज तक आपने ऐसी नदियां जिंदगी में कभी नहीं पढ़ी होगी। पूरी यूट्यूब हिस्ट्री में ढूंढ लेना, अगर मिल जाए तो ज़रूर कमेंट कर देना, नहीं पढ़ा होगा, क्योंकि मैंने ये जो पढ़ाई थी नदियां आपको क्लास इलेवेंथ में, जो एनसीईआरटी बुक में क्लास इलेवेंथ में मैंने आपकी ज्योग्राफी पढ़ाई थी और उसमें जो very very funny tricks apply की थी बिल्कुल, और उसको कंसाइज और उसको मॉडिफाई करके आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक मिल रही है कि नदियों को वो भी ट्रिक में याद करवा देना। जैसे राजस्थान जीके की नदियों को ट्रिक में याद करवाया, राजस्थान पूरे जीके को ट्रिकों में याद करवा दिया, वो भी अपनी घर की ट्रिक है। वैसे ही यहाँ से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा आपके CET के अंदर, झंडे गाड़ दोगे CET चाहे और भी अदर एग्जाम के सिविल सर्विसेज तक, कोई सा भी एग्जाम हो। और रही बात, ऑथेंटिक कंटेंट है ये। यहाँ से आप कहते हैं ना कि जैसे कोई क्वेश्चन गलत भी हो गया तो रिट लगा सकते हो, मैं भेज दूंगा आपको इसका एविडेंस अगर कभी जरूरत पड़े तो, ठीक है ना। क्योंकि अपने पास एनसीईआरटी और हिंदी ग्रंथ अकादमी के अलावा कोई भी बुक नहीं रखते अपन, गाइड गुड प्राइवेट जितने भी मार्केट में बुक्स है वो नहीं रखनी चाहिए, ऑथेंटिक बुक पढ़नी है। इसकी अपन बात करें भारत की प्रमुख नदियां, फुल्ली अपडेट है, बहुत ही शानदार, एक एक चीज़ पढ़ेंगे। और स्पेशल CET 2024 10+2 वाले झंडे गाड़ देंगे यहाँ पर। ग्रेजुएशन लेवल वालों अगर पेपर नहीं हुआ तो वो भी देख लेना भाई, प्रश्न इससे बाहर नहीं जाएगा, पेपर आके बता देना मेरे को, ठीक है। देखो पहले अपन बात करते हैं कि भारत का जो ड्रेनेज सिस्टम है, भारत का जो अपवाह तंत्र है, वो मोटा मोटी दो भागों में बटा हुआ है। एक हिमालय का अपवाह तंत्र और दूसरा प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र, ठीक है। अब हिमालय के सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर प्रश्न आते हैं तो वेरी इंपॉर्टेंट ये हिमालय वाला ही है, प्रश्न यहीं से आते हैं, हिमालय का अपवाह तंत्र, ठीक है ना। अब हिमालय के अपवाह तंत्र से क्या क्या है, हिमालय के अपवाह तंत्र में नंबर एक है इंडस यानी सिंधु अपवाह तंत्र। अपवाह तंत्र का मतलब नदी तंत्र होता है, रिवर सिस्टम, ठीक है, या ड्रेनेज सिस्टम। गंगा अपवाह तंत्र और ब्रह्मपुत्र अपवाह तंत्र, ये तीनों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें। सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र, यहां से नस नस चेक करनी है। पहले मुझे सुनना है ध्यान से, प्रश्न क्या आएगा कि हिमालय अपवाह तंत्र में कौन कौन से अपवाह तंत्र नदी अंदर शामिल है, तो आपका आंसर होगा सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र, ठीक है। फिर पूछा जाएगा कि सिंधु जो है उसकी कौन सी सहायक नदी है, कौन सी सहायक नदी है, कौन सी सहायक नदी है, कौन सी नहीं है, कौन सी है, कौन सी नहीं है। सहायक का मतलब है ट्रिब्यूटरी रिवर, ट्रिब्यूटरी रिवर यानी सहायक नदी से प्रश्न पक्का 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 आ रहा है। इसलिए मैंने सहायक नदियों को इतनी फनी ट्रिक में याद करवाया है कि मजा आ जाएगा, अभी की भी याद होगी, अभी की अभी, ठीक है। तो सबसे पहले हेडिंग लगाओ सिंधु अपवाह तंत्र।
अब सिंधु नदी है भाई, जैसे ये ऐसे अगर नदी बह रही है, अगर मैं ऊपर नीचे से ऊपर की देखूँ तो ये इसका राइट साइड है, इसकी लेफ्ट साइड है, ठीक है। तो राइट साइड में कौन सी सहायक नदियाँ आके इसके अंदर मिलती है। अच्छा, सहायक नदी का मतलब है कि मुख्य नदी का नाम तो सिंधु है, और जो ट्रिब्यूटरी रिवर है जो पास में आके ट्रिब्यूटरीज उसमें आके मिलती है वो सहायक नदियाँ हो जाती है। छोटी छोटी नदियाँ बीच में, नाले नदी बीच में आ जाती है, इसे मिल जाती है और इसका फ्लो और तेज हो जाता है, वो सहायक नदियाँ कहलाती है। तो इसकी प्रश्न ये बहुत बार पूछा जाता है, पहला तो कि कौन सी इसकी सहायक नदी है, फिर पूछा जाता है इसकी दाईं तरफ से आकर मिलने वाली कौन सी सहायक नदी है। ये सारी बातें बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये मेरा चैलेंज जरूर फिर वापस देख लेना, ऐसी ट्रिकों से नदियां नहीं पड़ी होगी कभी। तो हेडिंग लगाओ सिंधु अपवाह तंत्र, और सिंधु अपवाह तंत्र में लगाओ दाईं तरफ की, जो सिंधु के राइट हैंड साइड से आती है वो अपवाह तंत्र। ट्रिक मैंने बनाई है, जितनी भी रिवर है। अच्छा, ये आपको किसी एक बुक में नहीं मिलेगी, ये एनसीईआरटी कंटेंट मिक्स किया गया है, हिंदी ग्रंथ अकादमी और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताबें, सब कुछ मिक्स है। एक थोड़ी मैं राजस्थानी भाषा का टच करूंगा, राजस्थान का निवासी हूँ, राजस्थानी भाषा जरूर बोल, बोलता हूँ इसलिए। काकू ने तो दाएं हाथ से घिसवाबा को शौक हुगो। काकू का मतलब चाचू, जैसे बोलते हैं ना चाचू या काकू अंकल जी, वो क्या करते हैं कि वो कुछ जर्दा वर्दा खाते होंगे ऐसे, वो गणेश कौन सा आता है जर्दा ऐसा मिला के, ठीक है। तो वो क्या खुद नहीं घिसते, बड़े आदमी हैं, किसी से घिसवाते हैं और कहते हैं भाई इस राइट हैंड से मतलब घिस, वही वाली चीज़ है कि काकू ने तो काकू ने तो दाएं हाथ से घिसवाबा को शौक होगो, दाएं हाथ से घिसवाते रहते हैं हर चीज़ को, ठीक है। तो वेरी इजी है, यहाँ पर दाएं हाथ साइलेंट रहेगा, दाएं हाथ ट्रिक के लिए है, ये अपने ट्रिक की खास बात है कि ये इसलिए दाएं हाथ तो ट्रिक के लिए रह जाएगा कि सिंधु की दाएं हाथ की ट्रिक है। अब काकू, का से काबुल, कु से कुर्रम, न से नुब्रा, ठीक है, न से क्या नुब्रा, तो से तोची, तो से तोची, से से संगर। अब घिसवाबा, घिसवाबा से तीन नदियां हैं, गी से बनेगा गिलकिट या गिलकिता भी आता है टैकी जी कभी कभी, से से स्वात और वाबा से विवोबा, वीबोवा, ठीक है ना, वीबोवा, वेरी इंपॉर्टेंट। को साइलेंट रहेगा, शोक का शोक है, हु से हुंजा और गो से गोमल। बताओ जिंदगी में ऐसे नाम याद हो जाएंगे बिना ट्रिक के? ना, अगर ये ट्रिक याद कर लोगे तो ऑप्शन आपके सामने रहेंगे, टिक मारना है तुरंत टिक, और ये हर किसी के बस की बात भी नहीं, लेकिन आज के बाद आपके लिए बस की है। चाचू ने तो दाएं हाथ से घिसवाबा को शौक हुगो, ठीक है, बस चाचू की जगह काकू बोलना है। काका मतलब काबुल, कुका मतलब कुर्रम, नौका मतलब नुब्रा, तोका मतलब तोची, सेका मतलब संगर, गिलकिट, स्वात, विबोवा, शोक का शोक, हूर गोसे हु से हुंजा गोसे गोमल। ये है सिंधु अपवाह तंत्र की दाईं तरफ से आकर मिलने वाली सहायक नदियां, ठीक है। लेफ्ट साइड से, लेफ्ट साइड से भाई छोटी आती है। घिसवाबा को चाचू बड़ा, काकू बड़ा वीआईपी आदमी है, घर में दास दासियां भी रखता है, ठीक है ना, बिल्कुल। तो इसके घर में एक दासी है, लेफ्ट साइड से की ट्रिक बता रहा हूँ जो लेफ्ट साइड से आके मिलेगी। दासी को कहता है जा दासी जा सवा चिराजे, गर्मी का टाइम है तो कहा यार एक वाटरमेलन ले आना, तरबूज, जा तरबूज ले आना, एक काम करना सवा किलो चिरा के लाना, उसको सवा किलो चिरा लेना, अगर बड़ा ज़्यादा हो तो तो सवा चिरा लेना, ठीक है ना। सवा किलो जानते हो ना, एक किलो ढाई सौ ग्राम, तो सवा का मतलब वो है कि दासी जा सवा चिराजे, सवा चिरा लेना मतलब, ठीक है ना। अब क्या चिराजे, वो तरबूज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, अपना काम हो गया। दा का मतलब है द्रास, शिका मतलब शिगार, जा का मतलब जॉस्कर, स से से हो जाएगा सतलुज, वा से हो जाएगा व्यास, ची से चिनाब, रा से रावी, जे से झेलम। अब सुनो प्रश्न कितने बनेंगे कि निम्न में से कौन सी सिंधु नदी के दाएं तरफ से आके मिलती है, कोई एक नाम रहेगा, कोई तीन नाम रहेंगे, पूछेगा कौन सी नहीं है, आपको ट्रिक याद है, इसके अलावा जो भी है वो नहीं है, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट है कंटेंट है, ठीक है। तो देखो आ, ये पूरी हो गई द्रास, शिगार, जोस्कर, सतलज, व्यास, चिनाब, रावी, झेलम। एक मैंने लिखा है यूं करके पंचनद, ये पांच नदियों का समूह है, पांच नदियों का समूह है जो सवा चिराज्य ट्रिक से बना है, सवा चिराज्य ट्रिक से बना है। सतलज, व्यास, चिनाब, रावी, झेलम, ये पंचनद कहलाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें। सतलज, व्यास, चिनाब, रावी, झेलम पंजाब के पास में सतलज, व्यास, चिनाब, रावी, झेलम पूछा गया है। पंचनद में कौन कौन सी नदियां शामिल है, पंचनद जो है वो किस किस नदी का सहायक है, तो सिंधु का है। सारी बातें एक से बड़े एक है। I think सारी चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, आ गई ना। आगे बढ़ जाते हैं, मतलब सिंधु नदी की अब जो सहायक नदियां हैं दोनों तरफ की अपन ने पढ़ ली। पहला पेज कहाँ गया, सिंधु नदी कंप्लीट। अब नंबर दो पे आता है अपवाह तंत्र गंगा का, ठीक है। तो अब नंबर दो लगाओ गंगा का अपवाह तंत्र। अब गंगा के राइट तरफ से और लेफ्ट तरफ से, तो गंगा में राइट तरफ से दो बड़ी नदियां आती हैं, सोन और यमुना। बस गंगा ऐसा मान लो कि सोना है, गंगा तो सोना है, और जहां गंगा है वह यमुना है। गंगा में तो क्या सोना उगलता है, पवित्र नदी मानी जाती है ना, इसलिए गंगा को कहते हैं ना सोना। तो गंगा की सहायक कौन है, सोना है, और जहां गंगा है वह यमुना है, तो यमुना भी इसी की सहायक है। तो कोई दिक्कत नहीं, इसमें ट्रिक की जरूरत नहीं, लेकिन ट्रिक बनेगी यहाँ यमुना के आंख भाई, जैसे गंगा की सहायक यमुना, और यमुना की भी कुछ सहायक है जो पहले यमुना में क्या मिलती है और यमुना फिर पानी चेप देती है गंगा में। तो वो है जैसे कि ये क्या करते हैं कि यमुना है, गंगा की बात होती है यमुना से, गंगा ने कहा, गंगा ने कहा यमुना से, पूरी बात समझना, गंगा ने यमुना से कहा कि भाई आजकल काफ़ी क्या मामला है, पानी कम आ रहा है, कुछ दोस्ती वोस्ती बढ़ाओ, पानी काफ़ी सारा लेके आओ, ठीक है ना। तो यमुना ने कहा ओके मैं लाती हूँ, क्योंकि ये पानी गंगा में डालेगी ले जाके। तो यमुना भाई अपना साम्राज्य फैलाती है, एम्पायर फैलाती है। तो सीधी सी बात है, जब गंगा ने यमुना से आ, कहा कि जा कुछ पानी वानी लेके आना यार, खूब मिठाई सिठाई लाओ, ऐसा मान लो मिठाई लाओ, तो यमुना ने कहा ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, मैं लाती हूँ। तो गंगा ने कहा सुन सुन सुन, बोले क्या, कि थोड़ा बेसी चखना, मतलब बेसी अपन कहते हैं ना ज़्यादा, कि थोड़ा बे, कम बेसी, अपन कहते थोड़ा कम बेसी कर लो जी, तो कम और एक कहता बेसी ज़्यादा, तो बस ट्रिक वही बनी है बेसी चक। क्या कहा यमुना, गंगा ने यमुना से कि थोड़ा बेसी चख के लाना, थोड़ा मामूली चखने से पता नहीं चलता पानी खारा है मीठा है, थोड़ा ज़्यादा चख लेना, बेसी चख, ट्रिक बन गई, ठीक है ना। बे से बेतवा, सी से सिंध, चे से चंबल और के से कैन, ये हो गई चार नदियां। और चारों, अब कुल मिला के प्रश्न क्या बना, वो कैसा भी आ सकता है कि गंगा अपतंत्र की दाईं तरफ से आकर मिलने वाली नदियों में कौन सी शामिल नहीं है, तो उसमें केन, चंबल, सिंध, बेतवा, यमुना, सोन को छोड़कर आंसर होगा। तो ध्यान रखें, सोन, यमुना, बेतवा, सिंध, चंबल, केन, सब की सब दाईं तरफ से आके मिलती है। हाँ, और ज़्यादा डीप जाएगी यमुना में आके कौन सी मिलती है, तो फिर ये है, ठीक है ना, क्योंकि अपन तो पूरा फुल लेवल लेके चलेंगे शानदार तरीके से। वेरी इजी। लेफ्ट साइड से आने वाली का तो मज़ा ही अलग है, वेरी इजी है। लेफ्ट साइड से आने वाली क्या है, बाग में। अब देखो मारवाड़ी राजस्थानी भाषा में ऐसे बोलते हैं ना कि म, मैं मैं नहीं बोलता म, तो वही लैंग्वेज लिखी है मैंने। बाग मतलब गार्डन, बाग में गंगा और गोमती का घाघरा गंडक कोसे, व्हाइट कलर वाली ट्रिक है। बाग के अंदर गंगा और गोमती जा रही थी जॉगिंग के लिए, घाघरा पहने हुए थी, वहां पर गंडकड़े थे, तो ठीक ट्रिक क्या बनी कि बाग में गंगा और गोमती का घाघरा गंडकों ने कोस लिया, ठीक है ना। तो क्या हुआ, घाघरा गंडक कोसे, बाग से बन गया बागमती। ये बाईं तरफ से सहायक नदी है, ध्यान रखना ये किसकी है, बाईं तरफ से सहायक नदी है गंगा की। गंगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, नस नस चेक करेंगे नदी के बारे में पूरी पीएचडी करेंगे। बाग से बागमती, मैं से महानंदा, गंगा से राम गंगा, है ना, एक खुद गंगा राम गंगा भी इसी में ही। और रहेगा साइलेंट, गोमती का साइलेंट, घाघरा से घाघरा, गंडक से गंडक, कोसे से कोसी, ठीक है। अब घाघरा के अंदर भी इसकी भी सहायक है। घाघरा कब पहनती है लड़की, जब जाती है सासरा, वेरी गुड। तो घाघरा पहनेगी सब जाएगी सासरा, तो बस इसी की सहायक नदियां, मतलब कुल मिला के आके इसी में मिलती है, लेकिन अपन को पढ़ना पूरा तरीके से है, क्योंकि मैं चाहता हूं कि फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड के बच्चे भी इसमें हों तो उनके भी बेनिफिट हो। सा का मतलब शारदा, स का मतलब सरयू, र का मतलब राप्ती। बाकी घर में लड़कियां नहीं पहनती घाघरा, है ना भाई। जो अपनी पोशाक है, ड्रेस है, वो ससुराल की अलग ड्रेस होती है, घर में आती है तो जिंदाबाद है, कौन मना करने वाला है, वही चीज़ है। तो घाघरा पहने सासरा, ठीक है ना, कहाँ पहने, सासरा में। तो घाघरा की सहायक तीनों हो जाएगी शारदा, सरयू, राप्ती। और कुल मिला के बाईं तरफ से गंगा में आकर नदियां मिलती अगर है तो बागमती, महानंदा, रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी, शारदा, सरयू, राप्ती, इनमें से एक भी प्रश्न नहीं छूट सकता। बताओ, तीन चार तीन छः चार दस दस ग्यारह ग्यारह बारह बारह पंद्रह पंद्रह नदियां एक साथ एक छोटी सी ट्रिक में याद हो रही है।
मजा आ गया होगा। ये गंगा की दोनों तरफ से नदियां आके मिल गई, ठीक है ना। अब अपन बात करते हैं भाई, गंगा की दाईं हो गई, गंगा की बाईं हो गई। अब ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र की अपन अगर बात करें, ब्रह्मपुत्र में भी दाएं बाएं दोनों तरफ से आएगी, छोटी है इसकी तो। इसमें दीदी की और मम्मी की बातें चल रही है। ब्रह्मपुत्र ऐसा मान लो कि ब्रह्मा जी, भगवान ब्रह्मा है, मतलब ब्रह्मा जी अपने घर में रहते हैं। ब्रह्मपुत्र, माँ, बहन, ये वाले जितने भी ट्रिक एक साथ तो याद रह जाए, याद भी रखने में ईजी पड़ेगी। देखो ट्रिकें भी याद करनी है तो सोच समझ ही करनी है, वरना गिचपिच हो जाएगा। ब्रह्मा, ब्रह्मा जी कहाँ रहते हैं? ब्रह्मा जी, ब्रह्मा जी हो गए, पुत्र हो गए, माँ हो गई, बहन हो गई, मतलब दीदी, ये सब एक ही साथ है, इसलिए ट्रिक याद रह जाएगी कि वो दीदी वाली मम्मी वाली तो ब्रह्मपुत्र की है। वेरी गुड। तो ब्रह्मपुत्र अपवाह तंत्र या ब्रह्मपुत्र ड्रेनेज सिस्टम, इसमें जो राइट साइड से आती है वो आती है माँ सुबह तीस कोस दूर काम है। एक बेटा है ब्रह्मपुत्र में, ब्रह्मा जी का पुत्र ऐसा मान लो, वो अपनी मम्मी से कहता है कि माँ सुबह तीस कोस, तो अपन पहले आपने अभी मम्मी पापा दादा दादी तो अपन जानते होंगे कोस का मतलब कहते हैं ना चार एक कोस दूरी है। कोस का मतलब तीन किलोमीटर होता है, एक कोस का मतलब क्या होता है, तीन किलोमीटर होता है, अपने लोकल भाषा में इसको कहा जाता है कोस, एक कोस। तो माँ सुबह तीस कोस दूर काम है, माँ ने कहा ठीक है बेटा चले जाना। तो माँ से हो गया मानस, सुबह से सुबन सुबनसिरी, तीस से तिस्ता, कोश से संकोश और काम से कामेंग। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन देख के आराम से टिक मारोगे कि वाह ये रहा कामेंग, ये रहा संकोश, ये रहा तिस्ता, ये रहा सुबनसिरी और ये रही मानस। ये है राइट साइड से आने वाली नदियां, माँ सुबह तीस कोस दूर काम है। अच्छा ये, ये राइट साइड से हो गया। लेफ्ट साइड से आने वाली लो दीदी धन, राखी का टाइम था तो दीदी को कह रहे हैं लो दीदी धन, ठीक है ना, राखी बांध दी तो ले लो पैसा। लो दीदी धन, लो से लोहित, दी से दिबांग या दिसांग, अगले दी से दिहिंग, और धन से धनश्री, ऐसा भी आता है कभी धनश्री भी आ जाता है, क्योंकि इंग्लिश में इसकी मैं स्पेलिंग जो है वो एस ए आर आई है। तो ये सारी इंपॉर्टेंट नदियां हो गई है भाई, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। किसी भी कंडीशन में अगर आपको पढ़ना है तो तन मन से पढ़ना, एक भी क्वेश्चन बाहर जा नहीं सकता। हाँ, ये लेफ्ट राइट की जो मैंने बातें बताई है, ये बातें first grade, second grade, civil services वालों के लिए हैं। CET में तो इतना भी लेफ्ट राइट भी नहीं पूछेंगे, CET में तो इतना सा पूछेंगे कि इसकी सहायक नदी कौन सी है, तो मतलब और ज़्यादा इजी हो गया कि माँ दीदी वाले ट्रिक को और अप्लाई कर लेना, कौन सी नदी निकल के आ रही है, ब्रह्मपुत्र की वरना नहीं है, ठीक है ना। तो क्या ट्रिक बन गई, माँ सुबह तीस कोस दूर काम है, लो दीदी धन, ये है ब्रह्मपुत्र की, ठीक है ना। तो ध्यान रखें, मानस सुबनसिरी तिस्ता संकोश कामेंग, लोहित दिबांग दिसांग दिहिंग धनश्री या Dhanashree, very very important. Brahmaputra की नदी तंत्र कंप्लीट, सहायक नदियां कंप्लीट, तीनों याद हो गई। क्या पढ़ा आपने अभी तक पता चला आपको? ये चीजें पढ़ी तीनों।
सिंधु अपवाह तंत्र पढ़ लिया, गंगा अपवाह तंत्र पढ़ लिया, ब्रह्मपुत्र भी पढ़ लिया। अब ये पूरा हिमालय का अपवाह तंत्र की सहायक नदियों का डिपार्टमेंट क्लोज हो गया। अब बात करते हैं प्रायद्वीपीय की। प्रायद्वीपीय में सिंपल क्वेश्चन आएगा सीधा, इसमें लेफ्ट राइट नहीं होता है, इसमें सिर्फ एक ही ट्रिक बनेगी ये, और ये ट्रिक बहुत ज़्यादा भाई मेहनत लगी इस ट्रिक, ऐसा मान लो कि तीन चार घंटे लगे इस ट्रिक में, लेकिन क्या करें, मेरे तो क्या है कि नोट्स हैं अपने पास सिविल सर्विसेज के, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। पहले की बहुत ज़्यादा मेहनत की हुई है, बहुत ज़्यादा। क्लास इलेवन को जब एनसीईआरटी पढ़ाई तब मैंने एनसीईआरटी पढ़ी थी साथ साथ में, इसलिए उनको भी उनके साथ ही पढ़ा दिया। तो वही ज़िंदगी आपकी सफल यहाँ हो जाएगी कि प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र की सहायक नदियाँ जितनी भी, इसमें लेफ्ट राइट नहीं है, इसमें सीधा, ये भी मैंने बहुत बड़ी चीज़ बता दी, इसमें भी कोई पाँच दस फेमस है, लेकिन मैंने सारी लिखा दी, ठीक है, क्योंकि ट्रिक में सब आ रही है तो क्यों छोड़ें। मम्मा, अब क्या है कि बेटा है, पापा बेटा को फुल स्पीड से, आप समझ गए होंगे, अच्छी खासी लताड़ लगा रहे हैं, तो बेटा हो गया, बेटा चिढ़ रहा है उस बात से, तो अपनी मम्मी को कह रहा है कि मम्मी आज पापा के क्या हो गया, बड़े ताते हैं, कहते हैं ताता का मतलब बहुत ज़्यादा गर्म हो रखे हैं, गुस्से में है। तो मम्मा ताता पापा, पापा क्या है, ताते हो रखे हैं, मम्मा ताता पापा पे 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 कर रहे हैं सुबह से, पे पे कर रहे हैं, ये तो वर्ड अपन यूज करते हैं ना, पे पे कर रहे हैं, पे पे करें। और सालू ले गई गोकृष्णा का घाघरा नर्मदा रेखा के उस पार। मम्मा पापा तो ताता हो रखे हैं, तेते कर रहे हैं सुबह से, और सालू है ना, सालू नाम की लड़की, वो ले गई ना इसका गोकृष्णा का, गो और कृष्णा साथ में ही जुड़े हुए हैं, गोपाल गोपाल कृष्ण वाली बात है। तो गोपाल कृष्ण का घाघरा है ना, वो ले गए, कहाँ पर ले गई, नर्मदा रेखा के उस पार ले गई, अब नहीं मिलेगा, ठीक है ना। ये सुबह से तैते तैते कर रहे थे, पीछे से वो ले गई। तो मम्मा ताता पापा पेपे करे और सालू ले गई गोकृष्णा का घाघरा नर्मदा रेखा के उस पार। ये कंप्लीट नदियां आ गई आपके प्रायद्वीपीय की। मैं से महानदी, माँ से माही, ता से तापी, ता से ताम्रपाणी, पा से इस दोनों पापा से पल्लार और पोनानी, पल्लार पोनानी, पल्लार पोनानी, ध्यान रखें। पेपे, पेपे से पेरियार पेनार, पेरियार पेनार, ये करें और, और रहेगा साइलेंट। सालू, सा से साबरमती, लू से लूणी, लूणी अपन पढ़ चुके बहुत अच्छे से राजस्थान की नदियों के टाइम पर। वैगही, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, गग्गर, नर्मदा और रेखा से स्वर्ण रेखा। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह नदियां। मैं कहता हूं जिंदगी सफल है। ऐसा कंटेंट अगर मेरे को कोई टाइम में मिल जाता तो पता नहीं इंडिया क्या वर्ल्ड को टॉप कर जाते, क्योंकि सब कुछ पका पकाया मिल रहा है। और ये चैलेंज है, कहीं पर भी मिल जाए तो ज़रूर कमेंट कर देना, मिल ही नहीं सकता, इतनी मेहनत हो ही नहीं सकती। पिछले सालों के पेपर उठा उठा के चेप रहे हैं, मूर्ख बने बैठे हैं लोग, हाँ आएगा, एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा।
एक एक चीज को समझाना, टॉपिक समझना है। प्रश्न पीछे सालों के रिपीट नहीं होते हैं, कोई दो चार हो गए तो उसे जिंदगी नहीं बन जाएगी। टॉपिक की नस नस चेक करो, ठीक है। तो ये प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र हो गया कंप्लीट। कौन सा? महानदी, माही, तापी, ताम्रपाणी, पलार, पोनानी, पेरियार, पेन्नार, साबरमती, लूणी, वैगई, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, घग्गर, नर्मदा, स्वर्णरेखा, ठीक है। तो जितनी भी चीजें अपन ने पढ़ी अभी तक, इन तीनों की सहायक नदियां जितनी भी थी वो अपन ने पढ़ ली। अब इन तीनों का अपन को ये जानना है कि सिंधु अपवाह, प्रायद्वीपीय में तो बहुत सारी नदियां हैं, इन तीनों अपवाह तंत्र से ये जानना है कि सिंधु अपवाह तंत्र जो है उसका सिंधु नदी का ओरिजिन कहाँ पर होता है। भाई ये तो ट्रिब्यूटरी तो पढ़ ली, लेकिन ये खुद नदी कहाँ से निकलती है, कितनी इसकी लंबाई है, कहाँ जाके किस में जाके मिलती है, गंगा कहाँ से निकलती है, कितनी लंबाई है, क्या क्या इसका नाम है, बस वहीं झंडे गाड़ोगे, वो आएंगे सीधे सीधे प्रश्न। देखो सबसे पहले लेते हैं सिंधु। सिंधु का उद्गम या ओरिजिन होता है, वेरी इंपॉर्टेंट है, बोखरचू हिमनद। हिमनद को ग्लेशियर बोलते हैं इंग्लिश मीडियम। कैलाश पर्वत श्रेणी, मानसरोवर, तिब्बत। याद कर लेना सिंधु नदी कहाँ से निकलती है। बोखरचू हिमनद, ये हिमनद है भाई, ना कर लेना ल नहीं है, ठीक है ना, हिमनद है, कैलाश पर्वत है और मानसरोवर तिब्बत से। कुल लंबाई कितनी है? 2880 किलोमीटर लंबाई है। भारत में इसकी लंबाई है 1114, हमारे लिए तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है। इसका जो अपवाह तंत्र है, कैचमेंट एरिया, क्या बोलते हैं इसको, कैचमेंट जो एरिया है, ये तो टोटल लेंथ हो गई इसकी। कैचमेंट एरिया जम्मू कश्मीर और पाकिस्तान में ये बहती है। ओके, संगम का मतलब है लास्ट में जाके किस में गिरती है, तो ये अरबियन सी में, अरब सागर और कराची पाकिस्तान, ले, अब लेकिन अरबियन सी याद कर लेना अपने तो। और अब ये तो चलो याद करना ही करना है। इसके बाद में ये प्रश्न आया था कि सिंधु नदी का को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है, तो सिंगी खम्बान, ठीक है ना। इसी नदी क्योंकि आगे तिब्बत तक जाती है तो इसको सिंगी खम्बान, ठीक है ना भाई, जाती क्या तिब्बत से निकलती है ना, तो वहां जब निकलती है तो उसको तिब्बत में इसको सिंगी खम्बान बोलते हैं, ठीक है, और हमारे यहाँ इसको सिंधु बोलते हैं। सिंधु नदी को तिब्बत में सिंधी खम्बान, अच्छा ये तो सेम, खैर वही बात हो गई। आ, ये लाइन याद कर लो, भले ये नीचे वाले याद कर लो, बात है कि इसको काट देना। सिंधु नदी को तिब्बत में सिंगी खम्बान या फिर शेरमुख, बात एक ही, दोनों एक ही चीज है, ये बोलते हैं। इस लाइन की जरूरत नहीं, इसमें सारी बात आ गई। तो तिब्बत में या तो सिंगी खम्बान बोलते हैं या शेरमुख बोलते हैं, ठीक है ना भाई। सिंधु तैयार। देखो सिंधु नदी का पूरा सिस्टम सीख लिया अपने, कहाँ से निकलती है, कितनी लंबाई, क्या अपवाह तंत्र, कहाँ संगम, ये सब। और सहायक नदी अपने शुरू में पढ़ी ली, नस नस चेक। आप चाहें तो नोट्स ऐसे बना सकते हैं, पहले इस पेज को उतार लो, फिर सहायक नदी को उतार लो, ठीक है। अब नंबर दो पे उतार लो गंगा नदी, फिर इसकी सहायक नदी को उतार लो, फिर ए, आ, क्या बोलते हैं ब्रह्मपुत्र उतार लो, फिर उसके सहायक नदी को उतार लो, ऐसे कर लेना। तभी तो मैं कहता हूं पहले मुझे सुन लो।
गंगा नदी की बात की जाए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उद्गम और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है संगम, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कुल लंबाई, कैचमेंट एरिया, क्या क्या इसके अन्य नाम है। सुनो, गंगा नदी को 100% याद करना है, 100% याद करना है, एक भी वर्ड छोड़ मत देना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है। उद्गम, उद्गम होता है इसका गंगोत्री हिमनद, उत्तराखंड से भागीरथी के रूप में निकलती है, फिर देवप्रयाग उत्तराखंड में भागीरथी व अलकनंदा नदी के संगम के बाद गंगा प्रारंभ होती है। तो देखो ऐसा ध्यान रखना है कि ये निकलती है उत्तराखंड से गंगोत्री हिमनद, थोड़ा शॉर्ट में लिख लेना, गंगोत्री हिमनद उत्तराखंड से निकलती है, जब उस टाइम पर इसका नाम होता है भागीरथी। समझना बहुत जरूरी है। गंगोत्री हिमनद ग्लेशियर के पिघलने से नदी बनी है, ग्लेशियर जानते हो ना बर्फ के जो, तो गंगोत्री हिमनद जो कि उत्तराखंड में है वहां से निकलती है, उस टाइम पर इसका नाम का क्या होता है, भागीरथी, ठीक है, निकलती है। फिर जाती है देवप्रयाग, देवप्रयाग है उत्तराखंड में, वहां पर यह भागीरथी है, लेकिन एक अलकनंदा नदी और आ जाती है, उसके संगम हो जाता है अलकनंदा का, इसी इसमें आके मिल जाती है अलकनंदा, दोनों मिलके ये जाते हैं। फिर इसके बाद में नाम आता है इसका गंगा, मतलब भागीरथी व अलकनंदा मिलने के बाद में इसका नाम गंगा होता है। और फिर अलकनंदा जो है सतोपंथ, ये सतोपथ है, सतोपथ हिमनद से निकलती है। ये आपको साइड में लिख लेना, नोट करके लिख लेना कि अलकनंदा अगर पूछ लें कि गंगा तो है ही है, लेकिन अलकनंदा कहाँ से निकलती है, तो ये सतोपथ हिमनद से। तो कुल मिला के मेरा कहने का मतलब ये है, गंगा के बारे में ध्यान से समझना कि ये सबसे पहले जो ओरिजिन इसका होता है गंगोत्री हिमनद से होता है। उस टाइम इसका नाम भागीरथी है, चल रही होती है, चल रही होती है। उसके बाद में जो है देवप्रयाग जगह पड़ता है उत्तराखंड में, उस देवप्रयाग जगह में इसके नाम इसमें आके मिल जाती है अलकनंदा, और उसके बाद में इसका नाम हो जाता है गंगा। और अलकनंदा की बात की जाए तो सतोपथ हिमनद से निकलती है, ठीक है ना, ओके। कुल लंबाई पच्चीस पच्चीस है इसकी, गंगा जी है पच्चीस पच्चीस, फिक्स याद हो जाएगा। पच्चीस पच्चीस का मतलब है 2525 किलोमीटर। अपवाह तंत्र या कैचमेंट एरिया है भाई उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, बांग्लादेश, वेरी इंपॉर्टेंट है। उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, बांग्लादेश, वेरी इंपॉर्टेंट है। अब संगम में बड़ा खतरनाक किसमें जाके मिलती है, वेस्ट बंगाल में फरक्का बैराज से आगे गंगा नदी दो शाखाओं में बट जाती है। एक शाखा मतलब एक ब्रांच वेस्ट बंगाल में हुगली के नाम से जानी जाती है और तथा दूसरी गंगा सागर में जाके गिरती है। दूसरी शाखा पद्मा के नाम से बांग्लादेश में प्रवेश करती है, जो जमुना या ब्रह्मपुत्र में मिलने के बाद मेघना के नाम से प्रवाहित होती हुई बंगाल की खाड़ी में गिरती है। ये बातें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मैंने नाम लिख दिया नीचे, ये आपको याद रह जाए तो बढ़िया, वरना नीचे नाम लिख दिया मैंने।
क्या? इसीलिए गंगा की जो नाम है भाई, गंगा नदी जहां जहां जाती है, बंगाल में जाते हैं नाम चेंज, बांग्लादेश में जाते हैं नाम चेंज, ये जो नाम चेंज हो रहे हैं वही इसके उपनाम है सभी के सभी। इसीलिए गंगा से सबसे ज़्यादा जो प्रश्न आता है वही पूछा जाता है कि निम्न में से गंगा का कौन सा उपनाम। जैसे कि ये पूछ लिया भागीरथी, भागीरथी शुरू कहाँ पर है? गंगोत्री हिमनद से निकलती है, इसका नाम भागीरथी होता है, तो एक तो उपनाम हो गया भागीरथी। पद्मा, अभी अपन ने पढ़ा ये रहा पद्मा, पद्मा इसका बांग्लादेश के अंदर नाम होता है। मेघना, मेघना ब्रह्मपुत्र से जब निकलती है तब इसका नाम मेघना होता है। तो तीनों नाम इसके हैं। गंगा के कौन कौन से नाम है? भागीरथी, पद्मा और मेघना, याद रखना, ठीक है। और गंगा नदी भारत का सबसे बड़ा कैचमेंट एरिया है, गंगा नदी का सबसे बड़ा अपवाह तंत्र है, ठीक है, मतलब ज्यादा इलाके में बहती है, यह है शुद्ध ऐसी भाषा। गंगा नदी भारत की सबसे लंबी व हिंदुओं की पवित्र नदी मानी जाती है। पश्चिम बंगाल में फरक्का बैराज पूछा गया है, फरक्का बैराज किस नदी पर स्थित है? गंगा। इसके किनारे कोलकाता और हल्दिया बंदरगाह, जिसको अपन बोलते हैं पोर्ट, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? पोर्ट स्थित है, कोलकाता हल्दिया पोर्ट स्थित है इसके किनारे, मतलब इसकी बाउंड्री पर। नस नस चेक, कोई भी प्रश्न बाहर नहीं जा सकता, चाहे CET ग्रेजुएशन हो, चाहे टेन प्लस टू हो, चाहे सब इंस्पेक्टर हो, कोई सा भी हो, ले आना पेपर। आगे बढ़ो। ब्रह्मपुत्र उद्गम कहां पर है भाई, कहां से निकलती है? तो चेमायुंग, चेमायुंगडोंग, चेमायुंगडोंग हिमनद है ये। कैलाश पर्वत मानसरोवर तिब्बत, ठीक है, ओके। कुल लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर, इजी है, इनकी लंबाइयां याद करना काफी इजी है। कुल लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर है। कैचमेंट एरिया तिब्बत, भारत, बांग्लादेश। कहां पर किस में जाके मिलती है? वे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी में। फिर कुछ खास बात है कि इसकी है साहब क्या कि असम में विश्व के सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली द्वीप, माजुली द्वीप वेरी इंपॉर्टेंट है, हमारे इंडिया के असम, असम के अंदर है, वो इसी नदी पर स्थित है, ठीक है, आया हुआ प्रश्न है। और कोई खास बात है? बिल्कुल है। तिब्बत के अंदर इसका नाम सांगपो, अरुणाचल में इसका नाम दिहांग या सियांग, और बांग्लादेश के अंदर इसका नाम जमुना हो जाता है। ये ध्यान रखना, ये जो इनके उपनाम है, है ना, जो इनके ये उपनाम है, जो ये घर में जैसे नाम होते हैं वैसे उपनाम है इनके, ये जरूर ध्यान रखना, यहाँ से प्रश्न हंड्रेड परसेंट आ जाता है। इसके बाद में चिनाब, चिनाब की वैसे अगर जगह वगैरह याद ना रहे तो कोई बात नहीं, खास बात यह है कि इस नदी को संस्कृत में अश्किनी कहा जाता है, ये वाला फैक्ट याद कर लेना, ये मोस्ट है, भले पूरी हो या ना हो। और यह नदी सिंधु नदी की सबसे बड़ी नदी है। बाकी उद्गम वगैरह हो जाता तो ठीक है, वरना जरूरी नहीं है। उद्गम इसका लाहौल व स्पीति घाटी से होता है। कुल लंबाई ग्यारह सौ अस्सी है और कैचमेंट एरिया हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पाकिस्तान में बहती है, ठीक है, और फाइनली पाकिस्तान सिंधु में जाके मिल जाती है।
Damodar, very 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 important है ये वाला पेज। ये वाला पेज क्या है? वेरी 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 इंपॉर्टेंट है। पश्चिम बंगाल का शोक, क्योंकि ये नदी जब भी आती है तो वेस्ट बंगाल के अंदर बाढ़ आ जाती है, इसलिए दामोदर नदी को वेस्ट बंगाल का सोरो ऑफ वेस्ट बंगाल, ठीक है ना, क्या कहते हैं इसको? S O double R O W, sorrow of West Bengal, यानी पश्चिम बंगाल का शोक कहा जाता है। इस नदी को जैविक मरुस्थल भी कहा जाता है, याद कर लेना, जैविक मरुस्थल। हुगली, नाम ये हुगली है, ये गंदी हुगली, ऐसा अपन कहते हैं ना हुगली वर्ड मारवाड़ी में, वैसे हुगली है। ये दामोदर नदी इसकी प्रमुख सहायक नदी है, पहली बात इसे। और ये जो हुगली नदी आपको पता है पश्चिम बंगाल से निकलती है, वेस्ट बंगाल, ठीक है ना, वेस्ट बंगाल, ये वेस्ट बंगाल है। और ये क्या है, वेस्ट बंगाल की नदी है हुगली। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि ये नदी जो है अपने कंप्लीट संगम तक नहीं पहुंचती है, उसे पहले ही पूरी हो जाती है, इसलिए इसे विश्वासघाती नदी भी कहते हैं हुगली को। ध्यान रखें, हुगली को विश्वासघाती नदी की, विश्वासघात कर, करने वाली है, नॉन ट्रस्ट है ये, ट्रस्ट करने लायक नहीं है। बाकी सबसे इंपॉर्टेंट अपन ने पढ़ा भी था, कोलकाता व हल्दिया पोर्ट जो है, कोलकाता व हल्दिया बंदरगाह जो है वो इसी नदी पर स्थित है, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाएगा। नर्मदा लंबाई याद रह जाती है तो तेरह बारह किलोमीटर, तेरह बारह, नर्मदा तेरह बारह। धुआंधार जलप्रपात, ध्यान रखें धुआंधार जलप्रपात इसी नदी पर स्थित है। और ये जो नदी है वो हिंदुओं की जो है पवित्र नदी कहते हैं इस नदी को, ई कर लेना, इस नदी को हिंदुओं की पवित्र नदी कहते हैं, ये चीजें ध्यान रखना। बाकी धुआंधार ये वाली बात इंपॉर्टेंट है, ये वाली, ये वाली, ये वाली, ये इंपॉर्टेंट बातें हैं, ठीक है ना, बहुत बढ़िया। झेलम, झेलम की क्या खास बात है भाई, इस पर एक तो उड़ी परियोजना है, प्रोजेक्ट, उड़ी प्रोजेक्ट, और इस नदी पर भारत व पाकिस्तान सीमा के समानांतर बहती है ये नदी, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। इंडिया एंड पाकिस्तान के ये पैरेलल चलती है, समानांतर चलती है बाउंड्री के पास पास, ये बड़ी खास बात है। और तो याद रह जाता तो ठीक है। उद्गम शेषनाग झील कश्मीर है, सात सौ चौबीस लंबाई है, श्रीनगर कश्मीर पाकिस्तान में इसका अपवाह तंत्र है। चिनाब नदी त्रिमुख पाकिस्तान में जाके मिल जाती है, लेकिन पॉइंट ये दोनों इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना, ठीक है, ओके। अब है गोदावरी। गोदावरी की अपन खास बात करें तो ये कृष्णा नदी की दूसरी बड़ी नदी है और सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी है। प्रायद्वीपीय जो नदी पढ़ेंगे, पढ़ी थी अपन, उसमें सबसे बड़ी यही है। और ये दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी, वैसे दक्षिण की गंगा, वृद्ध गंगा बहुत इंपॉर्टेंट है। दक्षिण की गंगा किसे कहते हैं या वृद्ध गंगा किसे कहते हैं, और पोलावरम प्रोजेक्ट इसी नदी के ऊपर है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, ठीक है ना।
और बाकी कोई खास नहीं है, चाहे तो याद कर सकते हो, क्योंकि मैं भी, मेरा टारगेट है CET पास करवाना, तो CET के अंदर ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। बाकी चाहे आपको याद होती ठीक है, वरना नोट्स में एक बार ऐड कर लो, मोटा मोटी एक बार देख लेना, बट इनको मिस मत कर देना, ये जरूर ध्यान रखना, ठीक है। उद्गम नासिक महाराष्ट्र में होता है, कुल लंबाई चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है, कैचमेंट एरिया महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, पुडुचेरी, बंगाली खाड़ी में जाके मिलती है, ठीक है ना। ओके, कोसी नदी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है भाई, ये पूरी की पूरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। पहली बात, बिहार का शोक नहीं लिखा भाई, तो लिख लेना बिहार का शोक, वेरी इंपॉर्टेंट है। बिहार का शोक यानी कि शोरो ऑफ बिहार, ठीक है, इसको बिहार का शोक कहा जाता है। अभी अपन ने पीछे पढ़ा, देखो दामोदर कहाँ गई, दामोदर कहाँ गई, दामोदर कहाँ गई, ये रही, ये पश्चिम बंगाल का शोक है, दामोदर पश्चिम बंगाल का शोक है। कोसी जो है वो शोक है बिहार का। बिहार में ये बिना टाइम आती है और ऐसी आती है कि बाढ़ ला देती है, इसलिए लोगों में दिक्कत हो जाती है, इसको शोक कहा जाता है। शोक क्यों कहते हैं कि नदी आने से लोगों को दुख हो गया, घर बार डूब जाते हैं, इसलिए। तिब्बत में इसे अरुणा कहा जाता है। गंगा में सर्वाधिक अवसाद सेडिमेंट्स, ये छोटे मोटे पत्थर, गंदगी, कीचड़ लाने वाली अगर कोई नदी है तो वो कोसी है। और एक बात और ध्यान रखना, सात नदियों की धाराओं से मिलकर, ये थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, इसको ठीक कर लेंगे अपन, मिलकर है ये, ठीक है ना। सात नदियों से बन आ, मिलकर मिलकर बनने से इसे सप्तकोशी भी कहा जाता है। क्या कहते हैं इसे? इसे सप्तकोशी, क्योंकि कोसी तो है, सात नदियां मिल गई तो सप्त हो गई, तो सप्तकोशी भी कहा जाता है। रावी नदी, रावी नदी की खास बात क्या है भाई? इस नदी पर पंजाब में थिन बांध और हिमाचल में चमेरा परियोजना स्थित है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी ये कुल्लू पहाड़ी कांगड़ा हिमाचल प्रदेश से निकलती है, ये इसकी लंबाई है, याद रह रही तो ठीक है, वरना ये पॉइंट मत मिस कर देना। पाकिस्तान में जाके मतलब इसका संगम है, ये चीज ध्यान रखना। गंडक, पेरियार, शरावती, स्वर्णरेखा, महानदी, इसमें सिलेक्टेड पॉइंट है, बस ऐसे पॉइंट याद करने हैं सभी के। गंडक है ना, नेपाल में इस नदी को शालिग्राम व मैदानी भागों में नारायणी, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट भी जो पी दिख रहा है लंबा सा, इतना इंपॉर्टेंट है, आप समझ जाना, ठीक है, बिल्कुल। तो ध्यान रखिए कि नेपाल में, नेपाल में इस नदी को शालिग्राम और नेपाल की जो मैदानी बाकी जो नेपाल की जो नहीं बाकी जितने मैदानी भाग है वहां पर इसको नारायणी कहा जाता है। प्रश्न कैसा आता है, नारायणी व शालिग्राम किस नदी को कहा जाता है?
फिर आएगा कि शालिग्राम कहाँ कहा जाता है? नेपाल में। और शालिग्राम और नारायणी किसे कहते हैं? तो वो कहा जाता है गंडक को, ठीक है ना, ध्यान रखना। पेरियार केरल की जीवन रेखा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, life line of Kerala Periyar नदी। और केरल, केरल की सबसे लंबी नदी भी कौन सी है? Periyar, very very important. Sharavati, इस पर जोग जलप्रपात, वाटर डैम क्या बोलते हैं उसको, शरावती नदी पर है वो, तो जोग जलप्रपात है, शरावती नदी पर बना हुआ है। स्वर्ण रेखा नदी रांची झारखंड में यह स्थित है। इस नदी के बेसिन में सोने के ग्लेशियर निक्षेप पाए जाते हैं, सोने के गोल्ड, इसके निक्षेप का मतलब है नीचे तह में सोने के प्लेशियर निक्षेप इसमें पाए जाते हैं। महानदी, इस पर हीराकुंड बांध स्थित है भाई। हीराकुंड कहाँ पर है? महानदी पे, जो कि भारत का सबसे लंबा बांध है। हालांकि बांध पढ़ाऊंगा मैं आपको, इसके नेक्स्ट टॉपिक बांध ही है, फिर बहुत शानदार नस नस चेक, सीधे प्रश्न टपकेंगे वहां से, ये ध्यान रखना। फिर एक कावेरी, दक्षिण भारत की गंगा किसे कहते हैं? कावेरी को। इस नदी के बेसिन में चावल की खेती की जाती है, इसलिए दक्षिण का खाद्यान्न का कटोरा, दक्षिण का खाद्यान्न का कटोरा किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट है, कितनी इंपॉर्टेंट है, इतनी लंबी इंपॉर्टेंट है। दक्षिण का खाद्यान्न का कटोरा किसे कहते हैं? कावेरी नदी को, क्योंकि यहाँ पर बेसिन में चावल की खेती की जाती है और दक्षिण भारतीय गंगा है। इस नदी पर एशिया की पहली जल विद्युत परियोजना, जिसका नाम है शिव समुद्रम, जिसका नाम है शिव समुद्रम, ये परियोजना इसके ऊपर स्थापित है। अगला क्या मामला है? सतलज। सतलज की क्या खास बात है? सतलज नदी को तिब्बत में कहा जाता है लांगचेन। तिब्बत में क्या कहा जाता है? लांगचेन खंबाब, लांगचेन खंबाब। और इसका अन्य नाम सतुद्री भी है, सतुद्री। संगम पाकिस्तान में अपने मानसरोवर तिब्बत से निकलती है। ये सब इसका कैचमेंट एरिया है। व्यास, पोंग बांध और हरिके बैराज इसी पर स्थित है। खास बात यही है। बाकी इसका अपवाद हिमाचल प्रदेश, पाकिस्तान, सात सौ दस सत्तर किलोमीटर लंबाई, ये ज़्यादा नहीं, बट ये इंपॉर्टेंट है कि इस व्यास नदी के जो मतलब कौन कौन से बांध इसके ऊपर या बैराज वगैरह स्थित है। यमुना की बात की जाए तो टिहरी, ये थोड़े, ये तो सारी इंपॉर्टेंट कर लेना भाई। इसका उद्गम है टिहरी उत्तराखंड में यमुनोत्री हिमनद के पिघलने से। ध्यान रखें, कुल लंबाई तेरह सौ सत्तर किलोमीटर, कैचमेंट एरिया उत्तराखंड और दिल्ली, वेरी इंपॉर्टेंट है। चलते ही अभी उफान पर आ गई थी यमुना जब बारिश बहुत हुई इस बार। और संगम इलाहाबाद में गंगा नदी में जाके मिलती है यमुना, जो अपने पहले ट्रिक अभी पढ़ी थी, गंगा में जाके मिलती है यमुना। देखो ट्रिक बताई थी मैंने, वो गागरा सागरा वाली है ना, बिल्कुल। और वो बताई थी बेसी चक वाली बताई थी, बेसी चक वाली बताई थी, शाबाश। कौन सी बताई थी?
बेसी चक है ना, बेसी चक लेना बोले ये रही, ये देखो ये ये यमुना में बेसी चक, यमुना यही है जो वापस इसी गंगा में जाके मिलती है। तो ये अपने बातें इस यमुना की, यमुना जी को तो पूरा पढ़ना पड़ेगा क्योंकि ये गंगा की खास फ्रेंड है। तो टिहरी उत्तराखंड यमुनोत्री, हिमनद के पिघलने से उद्गम, वहां उद्गम है इसका। कुल लंबाई तेरह सौ सत्तर किलोमीटर, कैचमेंट एरिया पोतंतर उत्तराखंड और दिल्ली दोनों में। इलाहाबाद में जाके इलाहाबाद में जाके गंगा नदी के अंदर मिल जाती है। इसके तट पर मथुरा, आगरा, हमीरपुर शहर स्थित है। हालांकि मैं एक अलग हेडिंग लगवाऊंगा कि किन किन नदियों पर कौन कौन से शहर है, वो भी अपन लेने वाले हैं। तो बताओ ये कैसी लगी नदियां, एक भी क्वेश्चन बाहर जा नहीं सकता, ये मेरी गारंटी है। अब आप एक हेडिंग लगाओ, नदियों के किनारे स्थित महत्वपूर्ण नगर। किस नदी के किनारे कौन सा नगर स्थित है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन। जैसे गंगा नदी है, गंगा नदी के ऊपर हरिद्वार, कानपुर, पटना और वाराणसी शहर जो है ना वो गंगा नदी के किनारे स्थित है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यमुना नदी पर आगरा और दिल्ली, कौन है? आगरा और दिल्ली जो है वो यमुना नदी पर है। साबरमती अहमदाबाद, अलकनंदा बद्रीनाथ शहर, ये तो शहरों के नाम है, ये इधर तो क्या है शहर है, वो उधर रिवर है, इधर नदियां का नाम है, ठीक है ना। अलकनंदा में बद्रीनाथ शहर है। नर्मदा पर, नर्मदा किनारे जबलपुर है, मांडवी के किनारे पणजी है, हुगली के किनारे कोलकाता है, ठीक है। और महानदी के कटक और संबलपुर है। सरयू, घाघरा वाली जो ट्रिक अपने पढ़ी थी, अयोध्या है जो उसकी सहायक है। ब्रह्मपुत्र गुवाहाटी, मूसी हैदराबाद है मूसी नदी के किनारे, गोमती के किनारे लखनऊ, गोदावरी के किनारे नासिक, शिप्रा या क्षिप्रा एक ही बात है, उसके किनारे उज्जैन शहर है। झेलम श्रीनगर बहुत बार पूछा गया है, ताप्ती सूरत, और कावेरी में श्रीरंगपट्टम, सतलज में फिरोजपुर, लुधियाना, नैनदेवी बहुत बार पूछा गया, इंपॉर्टेंट है। और लूणी नदी अपने पड़ेगा अजमेर शहर, चंबल में कोटा राजस्थान के हो गए। और गंगा, यमुना, सरस्वती, इन तीनों का जो मैच है, जो संगम बनता है, उस पर अपना प्रयागराज इलाहाबाद पुराना वाला ये प्रयागराज शहर बसा हुआ है। अब बताओ कैसी तो लगी मेहनत और कैसा लगा सेशन, ज़रूर कमेंट करना। सिंगल क्वेश्चन बाहर जा नहीं सकता, झंडे गाड़ दिए हैं, पहले अपने झीलें पढ़ी, अब अपन नदियां पढ़ ली, अगला टॉपिक बांध आ जाएगा। तीनों से प्रश्न आने पक्के हैं, लिखवा लेना, इनसे बाहर भी नहीं जाएगा। लाइव टेस्ट दे देना, नस नस चेक हो जाएगी। कोई भी डाउट रह गया हो तो कमेंट कर देना। बहुत शानदार अपनी पढ़ाई चल रही है और ये जो टाइम है इसमें झंडे गाड़ देंगे अपन, बस रेगुलरिटी रखना। बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं।
एक एक चीज़ को एक्सप्लेन करते हुए और लाइव टेस्ट देते हैं। फिर बड़े बड़े नंबरों के पिटारे लेके आऊँगा, पाँच पाँच सौ चार चार सौ के, उसका आपका दिमाग एकदम रफू हो जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है ना। और फिर भी कोई डाउट रहेगा तो कमेंट कर देना, आपको पता है मैं हर कमेंट चेक करता हूँ और जहाँ जरूरत पड़ती है उसका जवाब भी देते हैं या फिर नेक्स्ट पार्ट में सोल्यूशन उसको आपको बता देंगे। तो नदियों वाला टॉपिक, भारत की नदियाँ कंप्लीट, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के साथ में। ओके।